आप हार्डवेर में अगर कोई भी फोन लेते हैं तो थर्ड परसन से लेने मद हैं मतलब अगर आपने किसी बंदे को आपोइंट किया है कि तू फोन ले लिए कर मैं तो बिजी हूं अंदर फोन मनाने में वह पार्च में से ऐसे फोन उठा लेगा दो जो डैड होंगे और जो बताना चाहूंगा कि अगर आप सौडवेर पर अनलॉकिंग कर काम करते हैं तो भाई आप किसी से भी अगर फॉन लेते हैं तो पहले आप उसको सिर्फ की सकल लिया उसकी आईडी कार्ट से आप उसको मुवाइल मत लीचे आप अपने पास एक लैटर रखिए उस लैटर प और आपको डॉक्त में दे दूँगा अगर आप मुझे कमेंड करेंगे तो ही करूँका दरवाइस अगर आपको जरुत नीयुक्त को दिखाता हूँ जैसे इसमें आप देख सकते हैं अपर गासलोगो लगासलोग आप उसकाता है अवि sproutे सा सीर्फ की छोह दें दुएं में जब हम करते हैं दुकान में तो तरएट तरे के लोग आते हैं मॉबाइल उनलोक कराने के लिए हो सद्टा है कि मॉबाइल में को impact किसी कारण से वह उनलौक कराना चाहता हूं तो सबसे में वहले आदा कर संस्ता हो तो आपको समस्ता अगर आप अपने कस्टमर को कहते हैं कि भीया यह जो नॉर्मल सा एक लैटर है हमारा उसमें आप सिगनेचर कर दो अपनी आईडी दे दो और दोस्तों इसके साथ में एक और चीज़ बताना चाहूंगा कि प्लीज अगर आप अपने दुकान पर हैं अपने दुकान पर इतना खर्चा करते हैं आपने बैटने के लिए अच्छा खासा फरनीचर बनवाया होगा आपने क्या पंखा या कहीं न कहीं कुछ आपने अपन मुस्किल से 1000 या 2000 के अंदर भी एक सिंगल CCDB कैमरा भी पर्चस कर सते हैं 2.5 जितने भी मेगा पिचल्स का आपको कैमरा सूटेबल लगे जिसके अंदर एक मेमोरी कार्ड लग जाता है जो आपकी जो मेन लोकेशन है जिसके सामने कस्टुमर खरा रहता है तो एडलीस वो ग लेटर में जनली फोन नंबर आईमी नंबर आपको लिखवाना है और यह सब कुछ आपको नहीं लिखना है यह उस कस्टुमर को ही लिखने दीजेगा यह आपको नहीं लिखना है आपको अपनी राइटिंग यूज नहीं करनी है कस्टुमर को उसकी राइटिंग यूज कर होता है जब भी भी unlocking होती है तो सबसे में इंपोर्टेंट होता है बिल आप उसे बिल मांगे आप उससे दबा मांगे ओर इजनल दबा तो अग यह सब नहीं हो पाता है बहुत से लोग पराना फॉन लाते हैं उनका बिल और उनका दबा वो नहीं दे पाते हैं तब यह उसके बाद आपको उनकी ओरिजनल आईडी और यह लेटर में अगर आप साइन करवाएंगे तो मुझे लगता है कि उसमें आपको प्रॉब्लम ज्यादा नहीं होगी और प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी अगर वो जन्यून होगा तो अब्वेस है क्योंकि कोई बंदा अग हाइक कि मैं सुनिच्ट करता हो कि अगर यह फोन चोरी का ुड़े का नहीं है अगर किसी भी कारण से कोई भी कारबाई होती भी तो उसकी जम्मेदारी दुकानदार इस दोकार की कोई जम्मेदारी मा Ebbernला तो बिसिके है आप उसमें हाइलाइट में लेखा हुआ है कि अग आप अपने लैटर हैड में छबवा लें एक पैमपलेट बनवा लें इस तरह से और आप कस्टमर से साइन करवा है तो मुझे लगता है कि आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आने वाली है अब अगर आप चाहें तो मैं अपने नेस्ट वीडियो में इसको एक डॉक में डिसक मांगें आइडी तो हो नहीं होना है अगर कोई आइडी नहीं देता है तो आपको उसको अनलॉकिंग नहीं करना है आपको वह फोन बापस कर देना है और अगर आपको कस्टमर भी तोरा संदिक लगता है आपको लगता है कि यह जो कस्टमर है यह इतना महेंगा फोन अफ़ दिखाते हैं उतना ही आप परहुत अच्छा ही अपनी दुकान चला सते हैं तो दोस्तों यह जो डिकत ऐसे बन-लॉजकिंग में नहीं आते हैं यह पिकेसे केन वर जासे बहुत से केस होते हैं जो मेरे जो मुझे से लोग बहुत डिसकस्द करते हैं कि सब्सकर última का फोन देते हैं कि net truck नहीं आ रहा है और बिसीकली वो फोन को बंद रहता है उसमें कहते हैं कि नहीं नहीं है मैंने तीन चाहिए निसे चलाए नहीं तो बैर्ट्री बैट्री नहीं है तो आप देखे लो जैसे भी है अब आपको जल्द बाजी के कारणा उससे फोन तो रिसीव कर ल या उस फोन को उने के बाद में तच नीवर कर रहा है या उसके फोन अनलीकर उसमें लाइड डिस्प्ले निया या किसी प्रकार की तीसरी ठर्ड प्रॉबलम अगर उसमें होती है तो आप फॉर्जम पर उसके अंदर आपने खोल के देखा कि इसके अंदर आप स्कुरू नही और आपके उपड़ीट शीज डाल देगा और मुझे पूरे यकीन है बहुत से जो वीवर्स या जो सब्सक्राइबर्स यह वीडियो देख रहे हैं उनके साथ यह हुआ भी होगा पिलीज कमेंट करें के जरूर बताना है कि आप लोग के साथ कहा कि ऐसा हुआ तो ताकि बाकी सब्सक्राइब करें और अगर फोन लेते हैं तो सबसे पहले इसकी बिल की डिमांड करें उससे डिमांड करें प्लस उसके अपने जो लेटर है जो मैंने आपको दिखाए वे उस तरह से कम टमसों कंडिशन जिसमें बगादा आप पूरी चीज़ें को नोटिफाइब करें से नीचे उसका सिगनेचर कराएं एक सीड़ी कैमरा लगाएं प्लस आप हार्डवेर में अगर कोई भी फोन लेते हैं तो थर्ड पर्सन से लेने मत दें मतलब अगर आपने किसी बंदे को आपोइंट किया है कि तू फोन ले लिए कर मैं तो बिजी हूं अंदर फोन मनाने म सो भाइया वो पाच में से ऐसे फोन उठा लेगा दो जो डैड होंगे और जो आपके सर पर आ जाएंगे तो प्लीज ऐसा मन कीजे आप यह वीडियो को देखने के बाद में काफी अच्छा नौलिज आपको मिला होगा और ऐसा ही कुछ-कुछ ने-ने मैं पॉइंट आपके इसलिए लेकर आऊंगा और आप कमेंट करके बताइए कि आप किस तरह से वीडियो चाहते हैं उस तरह से वीडियो लेकर आएंगे तैंक यू बड़ी मच एंड कीब लर्निंग